नमस्ते मित्रों, मैं हूं आपका गौरव पवार और आप देख रहे हैं S G P education hub YouTube educational channel, जिसमें हम आपको quality video, educational quality video provide करते हैं। ABACUS से लेकर Vedic math, math, English, English grammar, spoken English और कंपटीशन एग्जाम्स रहते हैं, एम पी एस सी, U P S C और बैंक एग्जाम्स, हर तरह के एग्जाम्स का हम टॉपिक यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। बेसिक से लेकर मास्टर तक हम इस हर एक नॉलेज, हम हर एक EDUCATION हम यहाँ पर प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। ये हमारा स्टार्टिंग है, तो आप हमसे जुड़े इसलिए हम धन्यवाद करते हैं। और जो कोई अब तक जो नए हैं इस चैनल में, जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कृपा करके सब्सक्राइब कीजिए और बेल का आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। और और एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। जाते जाते और एक लास्ट एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आपका इस चैनल के बारे में, इस वीडियो के बारे में या दूसरी किसी वीडियो के बारे में कुछ भी कमेंट रहेगा, कुछ भी डाउट, कोई भी सजेशन, कुछ भी एडवाइस, कुछ भी गुड वर्ड रहेगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए, जिससे हम हमारे वीडियो में क्वालिटी में सुधार कर सकें। तो चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। आज का हमारा टॉपिक है accurate use of I T it. I T it it is a personal personal pronoun, personal pronoun है। बहुत ही important टॉपिक है। बहुत जो स्टूडेंट है उनको आई इट का यूज मालूम है, लेकिन ACCURATE यूज मालूम नहीं। तो यहाँ पर सिक्स पॉइंट्स दिए जो कि पूरा ACCURATE यूज इट का हमें सिखाते हैं। ठीक है, तो चलते हैं अपने टॉपिक की ओर, accurate use of it, accurate use of it. Okay, तो देखते हैं accurate use of it. First है for singular non living thing. जो व्यक्ति मतलब आदमी, व्यक्ति छोड़कर जो कुछ नॉन लिविंग थिंग है, थे प्लेस है, सिटी है, गांव है या कोई वस्तु है, उसके बारे में हम इट यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर I have a car, car के बारे में क्या है, इट्स ब्लू, इट्स क्या है, ब्लू, इट्स ब्लू. ओके, यहाँ पर फर्स्ट यूज है नॉन लिविंग थिंग। सेकेंड है to denote an animal, animal के लिए इट यूज होता है। तो इसमें my pet dog is healthy and it is a fastest dog. Okay, यहाँ पर इट एनिमल के लिए यूज किया है। Third, to denote a little baby, little baby के लिए जो इन्फेंट है, छोटा है, बहुत ही छोटा है, उसके लिए इट यूज होता है। My friend my friend have a little baby and it is very healthy. Okay, यहाँ पर इट लिटिल बेबी के लिए यूज हुआ है। फोर्थ नंबर है to introduce natural rule regulation and event. Okay, जैसे it's holiday today, it's holiday today, it's my birthday today, इस तरह से हम uh, किसी भी इवेंट uh, को नेचुरल रूल रेगुलेशन है उसके लिए it use करते हैं, ठीक है। फिफ्थ नंबर मोस्ट important है यहाँ पर है it comes as an subject of emphatic sentence. Emphatic sentence में पर्सनल यहाँ पर व्यक्ति के लिए भी it use कर सकते हैं एम्फेटिक सेंटेंस में। यहाँ पर एग्जांपल है it is I, it is I, okay, it is I who did it. यहाँ पर it personal व्यक्ति के लिए यूज किया है, ठीक है। तो यहाँ पर subject of the emphatic sentence, ठीक है। सिक्स नंबर है it comes to make a pre statement about something. Pre statement में भी यूज it use होता है। It is good to save water, it is यहाँ पर it pre statement में आ, आता है, it is good to save water. तो अब हमने यहाँ पर ACCURATE use of it में देखा सिक्स पॉइंट देखे। पहला देखा कि यहाँ पर नॉन लिविंग थिंग में यूज होता है, दूसरा एनिमल में, तीसरा लिटिल बेबी छोटे छोटे बच्चे उनके बारे में है तो it use होता है। फोर्थ देखा कि natural rule regulation and event के लिए it use होता है। फिफ्थ देखा कि subject of an emphatic sentence के लिए it use होता है। सिक्स में हमने देखा लास्ट में कि it pre statement में भी it use होता है। तो ये छोटा सा बट बहुत ही important वीडियो था about the it the personal pronoun के बारे में, जिससे हम क्लियर हो जाते हैं कि इट का यूज़ कैसे करना है it का, ठीक है। तो हम चलते हैं अगले वीडियो देखेंगे। उससे पहले इस वीडियो को एंड करने से पहले मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर इमीडिएटली कीजिएगा, ताकि हम और और ज़्यादा लोगों से जुड़ सके, फ्रेंड्स से जुड़ सके, वो भी आपकी मदद से। और और एक गुजारिश है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। और हाँ, अगर आपके कोई डाउट है या कोई एडवाइस है, कोई सजेशन है, कोई गुड वर्ड है तो कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, जिससे हम हमारी वीडियोस में चेंजेस ला सके, जिससे हम मोटिवेट हो सके। तो thank you, धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।